Let us take question number 3. एक matrix दे रखे हैं यहाँ पर 2 by 3 की और एक B दे रखे हैं यह column matrix है. बोलने यह भी इस तरीके से हैं तो X और Y में relation find कोड़ना है. Very simple question. तो A B दे रखे हैं अपने बास यह हैं तो A B निकाल के देख लेता हैं तो A B हमने देखा कि A की value रख लो. तो A हमारे पास 1, 3, 2, minus 1, X, and 2 और यह हमारे पास कितना दे रखे हैं य, X और यह 1, Y, X और यह 1, तो हमने row 2 column multiplication करना होगा row 2 column multiplication तो कितना आएगा, Y और यह 2X, 2X और यह X, तो कितना हो जागा देखना, Y plus 2X plus X, row 2 column, तो 2X plus X, 3X plus Y हो जागा, कितना हो जागा, 3X plus Y, और फिर यहां पर multiply किया, 3Y minus X plus 2, 3Y minus X plus 2, यह, तो यह तो A भी आगया, और यह A भी given किसके है, 6 और 8 के given है, 6 और 8 के column matrix है, इस तरीके से, तो हमारे पास यहां पर 3X plus Y कितना आगी, 6 आगी, और हमारे पास यहां पर minus X plus 3Y plus 2 की value कितना आगी, 8 आगी, ठीक है, तो जब हमारे यहां पर, जब अपन यहां पर कि minus X plus 3Y की value निकालेगे, तो अपर कितना आगी, 6 आगी, Y की value कितनी आगी, 6 minus 3X, इसको यहां रख दो, तो यह कितना आएगा, minus X, और यह तो 3Y है, 3 से multiply करना पड़ेगा, मतलब 18, 18 minus के 9X is equal to कितना आएगा, 6, 9 और 8, 9 और 1 कितना हो गया, 10, इसको इधर भीज़ दो, तो यानि कि 10X is equal to, यहां से हमारे पास, 10X is equal to कितना आएगा, 18 minus 6, तो यानि कि 12, ठीक है, तो यानि हमारे पास यहां पर है, ऐसे तो हमें क्या करना था, X and Y में सिर्फ हमें relation निकालना था, X and Y में सिर्फ अपने को क्या चाहिए था, relation चाहिए था, बट ठीक है भी, अपनने तो यह कर दिया भी यहां पर, है ना, तो एक चीज़ कर सकते हमें तो शिर्फ X and Y में values निकालनी थे, तो फिर हमें सिर्फ equate करता हो, क्योंकि यह भी 6 के equal है, यह भी 6 के equal है, तो 3X plus Y is equal to कितना हैगा,もし x plus 3Y, तो इसको इधर करो, 4X is equal to कितना हैगा 2Y, यानि कि Y is equal to कितना हो जाएगा, 2X हो जाएगा, Y is equal to 2X, यानि एक आप्शन है, वह हमारा क्या हो जाएगा यहां पर है करेक्ट हो जाएगा ठीक है लेट इस टेक